दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों एनसीईआरटी श्रृंखला में आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे सातवीं कक्षा के इतिहास हमारे अतीत भाग दो का अध्याय दो, नए राजा और उनके राज्य। इस अध्याय में आप जानेंगे सातवीं सदी के बाद किन नए राजवंशों का उदय हुआ, इन राज्यों का प्रशासन कैसे चलता था, जनजातियों और धन के लिए होने वाले युद्धों के बारे में तथा विशेष रूप से हम चोल राज्य के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसमें हम चोलों की प्रशासनिक व्यवस्था, कला, संस्कृति और उनके कृषि संबंधी कार्यों के बारे में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का अध्याय NCERT History सातवीं कक्षा का इतिहास अध्याय दो, नए राजा और उनके राज्य। दोस्तों सातवीं शताब्दी के बाद कई राजवंशों का उदय हुआ और इस मानचित्र में आप भारतीय उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों में सातवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच शासन करने वाले प्रमुख राजवंशों के बारे में देखेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर जो राजवंश हैं उनके बारे में आइए जानते हैं। गुर्जर प्रतिहार राजवंश है, परमार वंश है, चंदेल हैं, इसके अलावा देखिए पाल हैं और यहाँ पर राष्ट्रकूट हैं और पूर्वी चालुक्य हैं तथा इसी प्रकार से यहाँ पर देखिए चोल राजवंश है। तो ये जो सीमाएं दिखाई गई हैं ये परिवर्तनशील सीमाएं हैं जो कि राज्यों में और उनके कालानुकाल के अनुसार कुछ इसमें परिवर्तन होता रहता था। तो ये विभिन्न राजवंशों की जो है वो सीमाएं हैं। इसमें गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट, पाल, चोल और चहमान यानी चौहानों के स्थान का निर्धारण आप देख सकते हैं यहाँ पर किस प्रकार से किया गया है। दोस्तों नए राजवंशों का उदय तो सातवीं शताब्दी आते आते उपमहाद्वीप के विभिन्न भागों में बड़े भूस्वामी और योद्धा जो हैं वो सरदार जो आए अस्तित्व में आ चुके थे। राजा लोग इन्हें अपने मातहत या सामंत के रूप में मान्यता देते थे। सातवीं शताब्दी में उपमहाद्वीप में कुछ बड़े भूस्वामी और योद्धा सरदार अस्तित्व में आए और राजा उन्हें अपने मातहत या सामंत के रूप में मान्यता देते थे। और उनसे क्या उम्मीद की जाती थी? और इन सामंतों से ये उम्मीद की जाती थी कि वे राजा और स्वामी के लिए उपहार लाएं, उनके दरबार में हाजिरी लगाएं और उन्हें सैन्य सहायता प्रदान करें। अधिक सत्ता और संपदा हासिल करने पर सामंत अपने आप को महासामंत, महामंडलेश्वर, जिसका अर्थ होता है पूरे मंडल का महान स्वामी इत्यादि घोषित करते थे और कभी-कभी वे अपने स्वामी के आधिपत्य से स्वतंत्र हो जाने का भी दावा करते थे। इसी तरह का एक उदाहरण दक्कन में राष्ट्रकूटों का था। शुरुआत में जो राष्ट्रकूट थे वे कर्नाटक के चालुक्य राजाओं के अधीनस्थ थे। आठवीं शताब्दी के बीच में एक राष्ट्रकूट प्रधान दंतिदुर्ग ने अपने चालुक्य स्वामी की अधीनता से इनकार कर दिया, उसे हराया और हिरण्यगर्भ, जिसका अर्थ होता है सोने का गर्भ, हिरण्यगर्भ नामक एक उसने अनुष्ठान किया। जब यह अनुष्ठान ब्राह्मणों की सहायता से संपन्न किया जाता था तो ये मान लिया जाता था कि इससे याजक यानी जो जजमान है वो जन्मना क्षत्रिय न होते हुए भी क्षत्रिय के रूप में दोबारा क्षत्रियत्व प्राप्त कर लेता था। तो आपसे अगर ये पूछा जाए कि हिरण्यगर्भ अनुष्ठान क्या होता था, तो दोस्तों हिरण्यगर्भ अनुष्ठान जो था ये ब्राह्मणों की सहायता से किया जाता था और जन्म से क्षत्रिय न होने वाला व्यक्ति भी इस अनुष्ठान को संपन्न करने के बाद क्षत्रित्व धारण कर लेता था। ये देखिए कुछ अन्य उदाहरणों में जो उद्यमी परिवार थे उनके पुरुषों ने अपनी राजशाही कायम करने के लिए सैन्य कौशल का इस्तेमाल किया। मिसाल के तौर पे कदम्ब, मयूर शर्मण और गुर्जर प्रतिहार हरिचंद ब्राह्मण थे जिन्होंने अपने परंपरागत पेशे को छोड़कर शस्त्र को अपना लिया और कदम्ब मयूर शर्मण ने कर्नाटक और गुर्जर प्रतिहार ने राजस्थान में अपने राज्य सफलतापूर्वक स्थापित किए थे। अब आइए जानते हैं राज्यों में प्रशासन किस प्रकार से चलता था। तो ये जो नए राज्य आए थे इन राजाओं में से कईयों ने महाराजाधिराज यानी राजाओं के राजा, त्रिभुवन चक्रवर्तीन यानी तीन भुवनों का स्वामी और इसी तरह की अन्य भारी भरकम उपाधियां धारण की। लेकिन इस तरह के दावों के बावजूद वो अपने सामंतों और साथ ही साथ किसान, व्यापारी और ब्राह्मणों के संगठनों के साथ अपनी सत्ता की साझेदारी करते थे। दोस्तों इन सभी राज्यों में उत्पादक जो थे यानी किसान, पशुपालक और कारीगर, इनके द्वारा संसाधन इकट्ठे किए जाते थे। इनको अक्सर अपने उत्पादों का एक हिस्सा त्यागने के लिए मनाया या बाध्य किया जाता था और कभी-कभी इस हिस्से को लगान मानकर वसूला जाता था, क्योंकि प्राप्त करने वाला भूस्वामी होने का दावा करता था और राजस्व जो था ये व्यापारियों से भी उनके व्यापार करने की सुविधा के बदले लिया जाता था। आइए देखते हैं 400 कर की क्या व्यवस्था थी। तमिलनाडु में शासन करने वाले जो चोल वंश के अभिलेखों में विभिन्न किस्म के करों के लिए 400 से ज़्यादा सूचक शब्द मिलते हैं। सबसे अधिक उल्लिखित कर वेट्टी, याद रखिएगा वेट्टी जो है ये कर नगद की बजाय जबरन श्रम के रूप में वसूला जाता था, यानी जबरन श्रम और कदमाई यानी कि भू राजस्व थे। और मकान पर छाजन डालने पर लगने वाला कर, खजूर या ताड़ के पेड़ पर चढ़ने के लिए सीढ़ी के इस्तेमाल पर लगने वाला कर, पारिवारिक संपत्ति का उत्तराधिकार हासिल करने के लिए लगने वाला कर इत्यादि का भी इसमें उल्लेख मिलता है। तो आपसे अगर ये पूछा जाए कि वेट्टी कर जो है वो क्या था, तो वेट्टी कर जबरन श्रम के रूप में वसूला जाता था, ये नकद नहीं लिया जाता था और चोल वंश के अभिलेखों में इसका वर्णन मिलता है।
दोस्तों, जो संसाधन थे वो राजा की व्यवस्था का वित्तीय आधार बनते थे। ये मंदिरों और किलों या दुर्गों के निर्माण में प्रयोग किए जाते थे और संसाधन जो थे उन युद्धों को लड़ने में भी प्रयोग होते थे जिनसे लूट की शक्ल में धन मिलने की और ज़मीन और व्यापारिक मार्गों के प्रयोग की संभावना बनती थी। राजस्व वसूली के लिए पदाधिकारियों की नियुक्ति सामान्यतः प्रभावशाली परिवारों के बीच से की जाती थी और यह प्रायः वंशानुगत होती थी। सेना में भी ऐसा होता था। कई बार राजा के निकट संबंधी बड़े ओहदों पर स्थापित होते थे। अब आइए देखते हैं प्रशस्तियाँ और भूमि अनुदान। प्रशस्तियों के बारे में आपने पिछले कक्षा में पढ़ा था। प्रशस्तियाँ क्या होती हैं? तो प्रशस्तियाँ ऐसे ब्यौरे होते हैं जो शब्दशः सत्य नहीं हो सकते हैं, क्योंकि इनमें राजाओं की प्रशंसा में अत्यंत अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन भी किए जा सकते थे। लेकिन ये प्रशस्तियाँ हमें बताती हैं कि शासक खुद को कैसा दर्शाना या प्रदर्शित करना चाहते थे। मिसाल के लिए सूरबुई, सूरवीर विजयी योद्धा के रूप में ये विद्वान ब्राह्मणों द्वारा रची गई और अक्सर प्रशासन में मदद करती थी। दोस्तों, ये देखिए कि राजा लोग प्रायः ब्राह्मणों को भूमि अनुदान से पुरस्कृत करते थे और ये ताम्रपत्रों पर अभिलिखित होते थे जो भूमि पाने वाले को दिए जाते थे। ये जो ताम्रपत्र आप देख रहे हैं ये थोड़ा संस्कृत और तमिल में लिखा हुआ ताम्रपत्रों का एक संग्रह है और इसमें नौवीं शताब्दी में एक शासक के द्वारा दिए गए भूमि अनुदान का उल्लेख किया गया है। जिन कड़ियों से ये पत्र जुड़े हैं उन पर राजसी मुहर लगी हुई है, जो ये बताने के लिए है कि यह एक प्रामाणिक दस्तावेज है। तो आपने जाना कि बारहवीं शताब्दी में जो प्रशस्तियाँ होती थीं वो जो है बृहद संस्कृत काव्य रचा गया था, जिसमें कश्मीर पर शासन करने वाले राजाओं का इतिहास दर्ज है। जो बारहवीं शताब्दी में एक संस्कृत काव्य रचा गया, इसमें कश्मीर पर शासन करने वाले राजाओं की वंशावली और उनका इतिहास दिया गया है। इसे कल्हड़ नाम के एक रचनाकार द्वारा लिखा गया था। तो कल्हड़ के द्वारा जो लिखा गया ये संस्कृत भाषा का ग्रंथ था, इसका नाम राज तरंगणी था। दोस्तों, कल्हड़ ने अपना वृत्तांत लिखने के लिए शिलालेख, दस्तावेज, प्रत्यक्षदर्शियों के वर्णन और पहले के इतिहास समेत अनेक तरह के स्रोतों का इस्तेमाल किया था। प्रशस्तियों के लेखकों से भिन्न यह अक्सर शासकों और उनकी नीतियों के बारे में आलोचनात्मक रुख दिखलाता है, इसलिए बारहवीं शताब्दी के लिए यह एक असाधारण ग्रंथ था। यहाँ देखिए बॉक्स में आपको कुछ विशिष्ट जानकारी मिलेगी। नागभट्ट की उपलब्धियाँ। दोस्तों, कई शासक जो थे उन्होंने प्रशस्तियों में अपनी उपलब्धियों का बखान किया है और आपने पिछले वर्ष गुप्त शासक समुद्रगुप्त की प्रशस्ति के बारे में पढ़ा था।
समुद्रगुप्त की प्रशस्ति जो कि प्रयाग प्रशस्ति है और हरिसेन द्वारा लिखी गई थी। संस्कृत में जो नागभट्ट की प्रशस्ति है ये संस्कृत में लिखी गई और ग्वालियर में पाई गई एक प्रशस्ति में प्रतिहार वंश का जो शासक नागभट्ट है उसके काम का वर्णन इस प्रकार से दिया गया है कि आंध्र, सैंधव, विदर्भ और कलिंग के राजा उसके आगे तभी धराशायी हो गए जब वे राजकुमार थे और उन्होंने कन्नौज के शासक चक्रयुद्ध को विजित किया। उन्होंने बंग, अनर्त, मालवा, किरात, तुरुष्क, वत्स, मत्स्य और अन्य राजाओं को भी पराजित किया। तो ये नागभट्ट की उपलब्धियों के बारे में संस्कृत में लिखी गई प्रशस्ति ग्वालियर मध्य प्रदेश में पाई गई थी। भूमि के साथ क्या-क्या दिया जाता था? जो भूमि के भूमि दिए जाते थे राजाओं द्वारा अनुदान के रूप में ब्राह्मणों को, तो उसमें उसके साथ क्या-क्या दिया जाता था? तो चोलों द्वारा दिए गए एक भूमि अनुदान का तमिल भाग का अंश है कि हमने मिट्टी के मेड़े बनाकर कांटेदार झाड़ियाँ लगाकर भूमि की सीमाओं को चिन्हित कर दिया है। इस भूमि पर फलदार वृक्ष, पानी, भूमि, बगीचे, फलोद्यान, पेड़, कुएं, खुली जगह, चरागाह, एक गांव, बाबी, चबूतरे, नहरें, खाइयाँ, नदियाँ, दलदली जमीन, हौज, अन्नागार, मछलियों के तालाब, मधुमक्खियों के छत्ते और गहरी झीलें हैं। तो ये सारी चीज़ें भूमि के साथ दी जाती थीं। दोस्तों अब आइए देखते हैं धन के लिए युद्ध। जो प्राचीन काल में या मध्यकालीन में, मध्यकालीन जो हमारा समय रहा वहाँ पर धन के लिए भी युद्ध होता था। राजाओं को चलाने या अपने राजवंश के प्रशासन और उनकी व्यवस्था देखने के लिए धन की आवश्यकता पड़ती थी और प्रत्येक शासक राजवंश का आधार कोई क्षेत्र विशेष था और वे दूसरे क्षेत्रों पर नियंत्रण करने का प्रयास करते थे। कोई राजा एक क्षेत्र विशेष में अपना प्रभुत्व जमा कर अन्य क्षेत्रों या अपने क्षेत्र के बाहरी भाग पर प्रभुत्व जमाने और नियंत्रण करने का प्रयास करते थे। और इसमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्षेत्र था गंगा घाटी में कन्नौज नगर। गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पाल वंशों के शासक सदियों तक कन्नौज के ऊपर नियंत्रण को लेकर आपस में लड़ते रहे। चूँकि इस लंबी लड़ाई में तीन पक्ष थे, इसलिए इतिहासकारों ने प्रायः इसकी चर्चा त्रिपक्षीय संघर्ष के रूप में की है। तो आइए एक नया तथ्य आपको मिला, त्रिपक्षीय संघर्ष क्या था। तो दोस्तों त्रिपक्षीय संघर्ष जो था वो गंगा घाटी में एक कन्नौज नगर प्रसिद्ध था। उसमें गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पाल वंश के शासक जो थे, इन तीनों के बीच कन्नौज पर अधिकार के लिए संघर्ष चला काफ़ी समय तक, जिसको कि त्रिपक्षीय संघर्ष के रूप में जाना जाता है।
दोस्तों, शासकों ने बड़े मंदिरों का निर्माण कराकर अपनी सत्ता और संसाधनों का प्रदर्शन करने का भी प्रयास किया था। इसलिए जब वे दूसरे राज्य के राज्यों पर आक्रमण करते थे तो मंदिरों को भी अपना निशाना बनाते थे, जो कभी-कभी बहुत अधिक संपन्न होते थे। अफगानिस्तान के गजनी का जो सुल्तान मुहम्मद था, ऐसे शासकों में सबसे प्रसिद्ध है और उसने नौ सौ संतानवे ईस्वी से एक हज़ार तीस ईस्वी तक शासन किया और अपने नियंत्रण का विस्तार मध्य एशिया के भागों, ईरान और उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी हिस्से तक किया। वह लगभग हर साल उपमहाद्वीप पर हमला करता था और उसका निशाना जो होता था वो संपन्न मंदिर, जिसमें गुजरात का सोमनाथ मंदिर भी शामिल था। महमूद जो धन उठा ले गया उसका बड़ा हिस्सा गजनी में एक वैभवशाली राजधानी के निर्माण में खर्च हुआ था। तो दोस्तों, ये जो धनों की लूटपाट या धन की लूटपाट की जाती थी वो उसमें अफगानिस्तान के गजनी का सुल्तान महमूद जो था वो सबसे महत्वपूर्ण था। उसने गुजरात के सोमनाथ मंदिर को भी निशाना बनाकर वहां से काफ़ी मात्रा में धन की लूटपाट की थी। सुल्तान महमूद अपने द्वारा जीते गए लोगों के बारे में कई बातें जानना चाहता था। उसने अलबरूनी नाम के एक विद्वान को इस उपमहाद्वीप का लेखा जोखा लिखने का काम सौंपा था और अलबरूनी की कृति अरबी में लिखी गई। उसका नाम है किताब उल हिंद या किताब अल हिंद, जो आज भी इतिहासकारों के लिए मध्यकालीन इतिहास को जानने का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। अलबरूनी ने इसे तैयार करने के लिए संस्कृत के विद्वानों से संपर्क किया था। युद्ध करने वाले दूसरे राजाओं में चहमान भी थे, जिनको कि चौहान वंश के नाम से जाना जाता था। ये बाद में चौहानों के रूप में जाने गए और चौहानों का जो क्षेत्र था वो दिल्ली और अजमेर के आसपास का क्षेत्र था। उन्होंने पश्चिम और पूरब की ओर अपने नियंत्रण क्षेत्र का विस्तार करना चाहा, जहां उन्हें गुजरात के चालुक्यों और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के गहड़वालों से टक्कर लेनी पड़ी। चहमानों का सबसे प्रसिद्ध शासक पृथ्वीराज तृतीय था, जिसे, जिसने सुल्तान मोहम्मद गोरी नामक अफगान शासक को ग्यारह सौ इक्यानवे में हराया था, लेकिन दूसरे ही साल ग्यारह सौ बानवे में उसके हाथों हार गया था। तो देखिए, एक महत्वपूर्ण प्रश्न आपको यहाँ से ये मिला कि जो पृथ्वीराज चौहान था या जिस प्रसिद्ध चौहान वंश के जिस प्रसिद्ध शासक पृथ्वीराज चौहान के बारे में हम जानते हैं, वो उसका जो नाम था वो पृथ्वीराज तृतीय था और उसका शासनकाल ग्यारह सौ अड़सठ से ग्यारह सौ बानवे था। इसने सुल्तान मोहम्मद गोरी को ग्यारह सौ इक्यानवे के तराइन युद्ध में हराया था, लेकिन ग्यारह सौ बानवे में तराइन के द्वितीय युद्ध में वो मोहम्मद गोरी से हार गया था। अब आइए आगे बढ़ते हैं और चोल राज्य के बारे में कुछ विशेष रूप से अध्ययन करते हैं। ये देखिए, दक्षिणी भारत का जो क्षेत्र है, यहाँ पर कदम्ब और जो है काकतीय वंश, उसके अलावा यहाँ पर देखिए आ, ये जो क्षेत्र दिखाया गया है, जो इसमें मुख्य रूप से जो क्षेत्र हैं बनवासी, नोलामवादी और वेंगी, दक्षिण कलिंग, गंगावादी, चोल, कोच्चि, उरयूर, मदुरई और पांड्य तथा तंजावुर या गंगई कोंड चोलपुरम है। ये बहुत बड़ा क्षेत्र चोलों के नियंत्रण में आता था। दोस्तों, उरयूर से तंजावुर तक तो चोल वंश सत्ता में कैसे आया? कावेरी डेल्टा में मुट्टरियार नाम से प्रसिद्ध एक छोटे से मुखिया परिवार की सत्ता थी। कावेरी डेल्टा मुट्टरियार नामक एक प्रसिद्ध छोटे से मुखिया परिवार की सत्ता थी। वे कांचीपुरम के पल्लव राजाओं के मातहत थे। उरैयार के चोलवंशी प्रधान मुखिया परिवार के विजयालय ने नौवीं सदी के मध्य में मुट्टियारों को हराकर इस डेल्टा पर कब्जा जमाया और उसने वहां तंजाउर शहर और निशुंभ सूदनी देवी का मंदिर बनवाया। तो दोस्तों, विजयालय जो था उसने चोल वंश की स्थापना की थी और विजयालय के उत्तराधिकारियों ने पड़ोसी राज्यों को जीता और उसका राज्य अपने क्षेत्रफल तथा शक्ति दोनों रूप में बढ़ता गया। दक्षिण और उत्तर के पांड्य और पल्लव के इलाके इस राज्य के हिस्से बना लिए गए थे। राजा राज प्रथम, जो सबसे शक्तिशाली चोल शासक माना जाता है, नौ सौ पचासी में राजा बना और उसी ने इनमें से ज़्यादातर क्षेत्रों को अपने नियंत्रण का विस्तार किया। उसने साम्राज्य के प्रशासन का भी पुनर्गठन किया था। दोस्तों, राजा राज के पुत्र राजेंद्र प्रथम ने उसकी नीतियों को जारी रखा और उसने गंगा घाटी, श्रीलंका और दक्षिण पूर्व एशिया के देशों पर भी हमला किया और इन अभियानों के लिए उसने एक जल सेना भी बनाई थी। तो चोल वंश का जो प्रसिद्ध शासक रहा राजा राज प्रथम, उसने अपने जो क्षेत्र था उसका विस्तार किया और अपने प्रभुत्व का विस्तार किया और उसी के पद चिन्हों पर चलते हुए उसका पुत्र राजेंद्र प्रथम, जिसको कि राजेंद्र चोल कहा जाता है, उसने अपने क्षेत्र का भारी विस्तार किया और इस विस्तार के लिए उसने नौसेना की स्थापना की थी। दोस्तों, अब आइए देखते हैं चोल साम्राज्य में भव्य मंदिर और कांस्य मूर्तिकला के संबंध में। राजा राज राजराज और राजेंद्र प्रथम द्वारा बनवाए गए तंजाउर और गंगई कोंड चोलपुरम के बड़े मंदिर स्थापत्य और मूर्तिकला की दृष्टि से एक चमत्कार हैं। चोल मंदिर अक्सर अपने आसपास विकसित होने वाली बस्तियों के केंद्र बन गए। मंदिर जो थे ये शिल्प उत्पादन के केंद्र थे। ये मंदिर शासकों और अन्य लोगों द्वारा दी गई भूमि से संपन्न हो गए और इस भूमि की उपज उन सारे विशेषज्ञों का निर्वाह करने में खर्च होती थी जो मंदिर के आसपास रहते थे और उसके लिए काम करते थे। इसमें मुख्य रूप से पुरोहित, मालाकार, बावर्ची, मेहतर।
और देखिए, मेहतरों के साथ साथ संगीतकार और नर्तक इत्यादि थे। दूसरे शब्दों में मंदिर सिर्फ पूजा आराधना के केंद्र नहीं थे, वे आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक जीवन के केंद्र भी थे। मंदिर के साथ जुड़े हुए शिल्पों में जो सबसे विशिष्ट था वो था कांस्य प्रतिमाएं बनाने का काम। चोल कांस्य प्रतिमाएं संसार की भव्य उत्कृष्ट कांस्य प्रतिमाओं में गिनी जाती हैं और ज़्यादातर प्रतिमाएं देवी देवताओं की होती थीं, लेकिन कुछ प्रतिमाएं भक्तों की भी बनाई गई थीं। यहाँ पर देखिए, ये है गंगई कोंड चोलपुरम का एक मंदिर। छत जिस तरह से क्रमशः पतली होती गई है उस पर गौर करें। बाहरी दीवारों को सजाने के लिए पत्थर की प्रतिमाएं अलंकृत की गई हैं और जिसके कारण ये जो गंगई कोंड चोलपुरम का मंदिर है बहुत भव्य और अत्यधिक विशिष्टता रखने वाला मंदिर है। दोस्तों, यहाँ पर एक कांस्य चित्र या कांस्य प्रतिमा बनाई गई है जो कि चोल साम्राज्य की कला और संस्कृति का एक विशिष्ट नमूना है। इसे बहुत ही सावधानी से अलंकृत किया गया है और जो चोल प्रतिमाएं हैं उनको विश्व में अत, उनके उत्कृष्ट कलाकृतियों के नाते बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। दोस्तों, यहाँ पर एक चित्र देखिए, ये नौवीं शताब्दी में तमिलनाडु का एक जल द्वार है। हौज से नदी की शाखाओं में पानी के प्रवाह के जरिए इसे नियंत्रित किया जाता था और इससे पानी के खेत सींचे जाते थे। कई जगहों पर फसलों की सिंचाई कृत्रिम रूप से करना जरूरी था और सिंचाई के लिए कई पद्धतियां अपनाई जाती थीं। चोल वंश में सिंचाई के लिए कुएं खोदे गए और कुछ जगहों पर बारिश या वर्षा के पानी को इकट्ठा करने के लिए विशाल सरोवर बनाए गए। दोस्तों, सिंचाई के काम की योजना की ज़रूरत होती है, जैसे श्रम और संसाधनों को व्यवस्थित करना, इन कामों की देखरेख करना और ये तय करना कि पानी का बंटवारा कैसे किया जाए। ज़्यादातर नए शासकों साथ ही साथ गांव में रहने वाले लोगों ने इन गतिविधियों में सक्रिय रूप से दिलचस्पी दिखाई थी। कृषि और सिंचाई के बाद आइए जानते हैं साम्राज्य का प्रशासन किस प्रकार से चलता था। दोस्तों, चोल साम्राज्य का प्रशासन जो था वो कैसे व्यवस्थित था उसके बारे में जानते थे। किसानों की बस्तियां उर कहलाती थीं। किसानों की बस्तियां चोल साम्राज्य में उर कही जाती थीं और सिंचित खेती के साथ बहुत ये और भी समृद्ध होती गईं। इस तरह गांव के समूह को नाडु कहा जाता है। नाडु जो है दोस्तों, जो कि तमिलनाडु शब्द में लास्ट में लगा है, नाडु का अर्थ होता है गांवों का समूह। ग्राम परिषद और नाडु न्याय करने और कर वसूलने जैसे कई प्रशासकीय कार्य भी करते थे। वेल्लाल जाति के धनी किसानों को केंद्रीय चोल सरकार की देखरेख में नाडु के कामकाज में अच्छा खासा नियंत्रण हासिल था। तो वेल्लाल जाति के जो धनी किसान थे उनको चोल सरकार में नाडु के कामकाज में जो है वो उनको नियंत्रण था और उनमें से कई धनी भूस्वामियों को चोल राजाओं ने सम्मान के रूप में मुवेंद वेलन यानी तीन राजाओं को अपनी सेवाएं प्रदान करने वाला वेलन या किसान कहा था। इसके अलावा अरैयार या प्रधान जैसी उपाधियां उन धनी किसानों को दी गई थी और उन्हें केंद्र में महत्वपूर्ण राजकीय पद भी दिए गए थे। तो हमने देखा कि ब्राह्मणों को समय-समय पर भूमि अनुदान या ब्रह्मदेय प्राप्त हुआ। ब्रह्मदेय उस भूमि को कहा जाता था जो ब्राह्मणों को अनुदान के रूप में दी जाती थी। परिणाम स्वरूप कावेरी घाटी और दक्षिण भारत के दूसरे हिस्सों में ढेरों ब्राह्मण बस्तियां अस्तित्व में आई। प्रत्येक जो ब्रह्मदेय था उनकी देखरेख प्रमुख ब्राह्मण भूस्वामियों की एक सभा द्वारा किया जाता था। ये सभाएं बड़ी ही कुशलतापूर्वक काम करती थीं। इनके निर्णय शिलालेखों में प्रायः मंदिर की पत्थर की दीवारों पर ब्यौरेवार दर्ज किए जाते थे। नगरम क्या था? तो नगरम नाम से ज्ञात व्यापारियों के संघ भी अक्सर शहरों में प्रशासनिक कार्य संपादित करते थे। दोस्तों, तमिलनाडु के चिंगलपुट जिले के उत्तर मेरूर से प्राप्त अभिलेखों में इस बात का वर्णन किया गया है कि ब्राह्मणों की सभा का संगठन किस प्रकार से किया जाता था। इसमें मुख्य रूप से सिंचाई के कामकाज, बाग बगीचे, मंदिरों इत्यादि की देखरेख के लिए सभा में विभिन्न समितियां होती थीं। इनमें सदस्यता के लिए जो लोग योग्य होते थे उनके नाम तालपत्र के छोटे टिकटों पर लिखे जाते थे और मिट्टी के बर्तन में रख दिए जाते थे और किसी छोटे लड़के को हर समिति के लिए एक के बाद एक टिकट निकालने के लिए कहा जाता था। आइए देखते हैं कि जो चोल साम्राज्य में भूमि के कुछ प्रकार थे वो किस प्रकार का था। तो ये देखिए, भूमि की जो कोटियाँ या प्रकार थी, वेल्लन वगाई। वेल्लन बगाई क्या था? तो वेल्लन बगाई भूमि जो थी वो गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भूमि होती थी। ब्रह्मदेय ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि होती थी। शाला भोग किसी विद्यालय के रखरखाव के लिए भूमि। देवदान या तिरुमट्टुकन्नी, तो तिरुनमट्टुकन्नी या देवदान मंदिर को उपहार में दी गई भूमि थी। और पल्लिचद्दम जो था वो जैन संस्थानों को दी गई भूमि थी। तो ये भूमि के प्रकार हैं, आप इनको अलग से नोट कर लीजिएगा। ये कभी न कभी आपको कला संस्कृति या प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास के अंतर्गत आपसे मिलान के लिए दे सकता है। एक बार फिर से, वेल्लन वगाई गैर ब्राह्मण किसान की भूमि थी। ब्रह्मदेय ब्राह्मणों को उपहार या अनुदान में दी गई भूमि। शाला भोग किसी विद्यालय के रखरखाव के लिए भूमि थी। देवदान या तिरुनमटुक्कन्नी ये मंदिर को उपहार में दी गई भूमि थी। और पलिचदनम ये जैन संस्थानों को दी गई भूमि होती थी।
अब दोस्तों अब देखते हैं कि जो है ता, तांग वंश के युग का चीन कैसा था। उसके पहले आइए जानते हैं अभिलेख और लिखित सामग्री के बारे में। उत्तर मेरूर अभिलेख के अनुसार सभा की जो सदस्यता होती थी उसके लिए ऐसे इच्छुक लोगों को भूमि का स्वामी होना चाहिए जहां से भू राजस्व वसूला जाता था, उनके पास अपना घर होना चाहिए था, उनकी उम्र 35 से 70 वर्ष की होनी चाहिए, उन्हें वेदों का ज्ञान होना चाहिए, प्रशासनिक मामलों की अच्छी जानकारी और 3 सालों में किसी सदस्य समिति का सदस्य होना चाहिए और यदि वह 3 सालों में किसी समिति का सदस्य रहा हो तो वो फिर आगे समिति का सदस्य नहीं बन सकता है और जिसने अपने या अपने संबंधियों के खाते जमा नहीं कराए हैं वह चुनाव नहीं लड़ सकता। तो अभिलेखों में राजाओं और शक्ति संपन्न पुरुषों के बारे में जानकारी मिलती है, लेकिन साधारण पुरुषों और औरतों का इन राज्यों में जीवन कैसा था इसके बारे में जानकारी नहीं मिलती है। अब आइए अतिरिक्त अध्ययन में देखते हैं तांग वंश के युग का चीन। तो दोस्तों चीन में तांग राजवंश के तहत एक साम्राज्य स्थापित हुआ था। तांग वंश चीन का महत्वपूर्ण वंश रहा है। ये लगभग 300 वर्षों तक यानी 7वीं से 10वीं शताब्दी तक सत्ता में रहा। इसकी राजधानी शियान दुनिया के सबसे बड़े नगरों में थी, जहां पर तुर्की, ईरानी, भारतीय, जापानी और कोरियाई आया जाया करते थे। तांग साम्राज्य जो है वो परीक्षा के माध्यम से नियुक्त की गई नौकरशाही द्वारा प्रशासित किया जाता था। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तांग वंश के जो प्रशासन का कार्य था वो एक परीक्षा के द्वारा जो पास करने वाले लोग होते थे या उनको ही नौकरशाही का उत्तरदायित्व तो सौंपा जाता था। इस परीक्षा में हर इच्छुक व्यक्ति बैठ सकता था और अधिकारियों के चयन की यह व्यवस्था कुछ बदलावों के साथ 1911 तक कायम रही। तो दोस्तों भारतीय उपमहाद्वीप में प्रचलित व्यवस्थाओं से तांग वंश के युग की व्यवस्था थोड़ी अलग थी, क्योंकि हमारे यहाँ जो पद बनाए जाते थे वो राजाओं के संबंधियों को या विशेषकर धनी व्यक्तियों को दिए जाते थे। इसके अलावा ये पद वंशानुगत होते थे, यानी उनकी मृत्यु के बाद उनका पुत्र उसी पद पर या बड़े ओहदे पर स्थापित हो जाता था या नियुक्त हो जाता था। लेकिन तांग वंश की व्यवस्था भारतीय प्रशासनिक व्यवस्था से पूरी तरह अलग थी। तो दोस्तों ये था सातवीं कक्षा के इतिहास हमारे अतीत भाग दो का दूसरा अध्याय, नए राजा और उनके राज्य। इसमें हमने कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को आपसे दोहरा कर इसलिए कहा कि ये महत्वपूर्ण है परीक्षाओं की दृष्टि से, आप उनको अलग से कहीं पर नोट कर लीजिएगा। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।